नमस्कार, मैं स्वतंत्र कुमार और आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Shorthand Team पर। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में दैनिक जागरण के संपादकीय से 440 शब्दों के डिक्टेशन को हम लोग लेंगे। इसे हम लोग दो अलग अलग स्पीड में लेंगे। पहली बार में 70 की स्पीड में, दूसरी और आखिरी बार में इसी डिक्टेशन को हम लोग 80 की स्पीड में लेने वाले हैं। अगर आपको इसके पीडीएफ की ज़रूरत है या इसमें आए हुए महत्वपूर्ण शब्दों की आउटलाइन को जानना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें। ग्रुप से जुड़ने के लिए आप सीधे अपने मोबाइल में टेलीग्राम ऐप को ओपन करें और वहां Shorthand Team सर्च करके ग्रुप से जुड़ सकते हैं और पीडीएफ को प्राप्त कर सकते हैं। तो 70 की स्पीड में आपका डिक्टेशन स्टार्ट होगा पाँच सेकंड के बाद। तब तक के लिए आप रेडी रहें। स्टार्ट। नए कृषि कानूनों का विरोध कर रहे किसान संगठन अपनी हठधर्मिता का परित्याग करें, इसके लिए यह आवश्यक ही नहीं बल्कि अनिवार्य है कि किसानों के वे संगठन सामने आएं जो इन कानूनों में कोई खामी देखने के बजाय उन्हें अपने हित में मान रहे हैं। यह ठीक है कि गत दिवस कुछ राज्यों के किसान संगठनों ने कृषि मंत्री से मुलाकात कर नए कृषि कानूनों के प्रति अपना समर्थन व्यक्त किया, लेकिन अच्छा यह होगा कि ऐसे और किसान संगठन सामने आएं। वे न केवल नए कृषि कानूनों का समर्थन करें बल्कि इस कानूनों को रद्द किए जाने की बेजा मांग के विरोध में भी अपनी आवाज़ बुलंद करें। ऐसे किसान संगठनों को सक्रिय करने का काम भाजपा को करना चाहिए। हालांकि भाजपा की ओर से यह घोषणा की गई है कि नए कृषि कानून के फायदे बताने के लिए उसकी ओर से 700 सभाएं और करीब 100 प्रेस कॉन्फ्रेंस की जाएंगी, लेकिन उचित यह होता कि इस तरह का आयोजन तभी शुरू हो जाता जब पंजाब के किसान संगठन दिल्ली कूच करने की तैयारी कर रहे थे।
भाजपा को किसानों को केवल कृषि कानूनों की खूबियों से ही परिचित नहीं कराना चाहिए, बल्कि मोदी सरकार की उन तमाम योजनाओं का भी स्मरण कराना चाहिए जो पिछले कुछ वर्षों में शुरू की गई हैं और जिन्होंने किसानों को एक बड़ी हद तक मदद भी की है। भाजपा की कोशिश यह होनी चाहिए कि किसान सम्मान निधि जैसी योजनाओं से लाभान्वित होने वाले किसान अपनी बात जोरदार तरीके से कहें। इससे उस दुष्प्रचार की काट करने में आसानी होगी कि मोदी सरकार ने किसानों के लिए कुछ नहीं किया है। एक ऐसे समय जब नए कृषि कानूनों के खिलाफ इस तरह के दुष्प्रचार का सहारा लिया जा रहा है, तब फिर उसकी काट के लिए भाजपा को कहीं अधिक सक्रियता दिखानी ही होगी। यह ठीक नहीं कि पंजाब और हरियाणा के साथ ही पश्चिमी उत्तर प्रदेश के कुछ किसान संगठन नए कृषि कानूनों पर अपने विरोध को इस तरह प्रस्तुत कर रहे हैं जैसे यह पूरे देश की भावना हो। जब यह स्पष्ट है कि नए कानून किसानों को दूरगामी लाभ प्रदान करने वाले हैं और इनसे कृषि का कायाकल्प होना तय है, तब यह आवश्यक है कि इनके पक्ष में प्रभावशाली तरीके से आवाज़ भी उठे। इसके लिए हर स्तर पर पहल की जानी चाहिए। एक अच्छे कार्य से जब देश की भावना जुड़ती है, तब वह अधिक असरदार साबित होता है।
बेहतर हो कि भाजपा किसान हितों के नाम पर संकीर्ण हित साधने में जुटे दलों का राजनीतिक रूप से सामना करने के साथ ही कृषि कानूनों पर लोगों को जागरूक करने का अभियान भी तेज करे। स्टॉप। दोस्तों, इसी डिक्टेशन को दूसरी बार में हम लोग 80 की स्पीड में लेंगे और आपका समय स्टार्ट होगा पाँच सेकंड के बाद। तब तक के लिए आप रेडी रहें। स्टार्ट। नए कृषि कानूनों का विरोध कर रहे किसान संगठन अपनी हठधर्मिता का परित्याग करें। इसके लिए यह आवश्यक ही नहीं बल्कि अनिवार्य है कि किसानों के वे संगठन सामने आएं जो इन कानूनों में कोई खामी देखने के बजाय उन्हें अपने हित में मान रहे हैं। यह ठीक है कि गत दिवस कुछ राज्यों के किसान संगठनों ने कृषि मंत्री से मुलाकात कर नए कृषि कानूनों के प्रति अपना समर्थन व्यक्त किया, लेकिन अच्छा यह होगा कि ऐसे और किसान संगठन सामने आएं। वे न केवल नए कृषि कानूनों का समर्थन करें बल्कि इस कानूनों को रद्द किए जाने की बेजा मांग के विरोध में भी अपनी आवाज़ बुलंद करें। ऐसे किसान संगठनों को सक्रिय करने का काम भाजपा को करना चाहिए। हालांकि भाजपा की ओर से यह घोषणा की गई है कि नए कृषि कानून के फायदे बताने के लिए उसकी ओर से 700 सभाएं और करीब 100 प्रेस कॉन्फ्रेंस की जाएंगी, लेकिन उचित यह होता कि इस तरह का आयोजन तभी शुरू हो जाता जब पंजाब के किसान संगठन दिल्ली कूच करने की तैयारी कर रहे थे।
भाजपा को किसानों को केवल कृषि कानूनों की खूबियों से ही परिचित नहीं कराना चाहिए, बल्कि मोदी सरकार की उन तमाम योजनाओं का भी स्मरण कराना चाहिए जो पिछले कुछ वर्षों में शुरू की गई हैं और जिन्होंने किसानों को एक बड़ी हद तक मदद भी की है। भाजपा की कोशिश यह होनी चाहिए कि किसान सम्मान निधि जैसी योजनाओं से लाभान्वित होने वाले किसान अपनी बात जोरदार तरीके से कहें। इससे उस दुष्प्रचार की काट करने में आसानी होगी कि मोदी सरकार ने किसानों के लिए कुछ नहीं किया है। एक ऐसे समय जब नए कृषि कानूनों के खिलाफ हर तरह के दुष्प्रचार का सहारा लिया जा रहा है, तब फिर उसकी काट के लिए भाजपा को कहीं अधिक सक्रियता दिखानी ही होगी। यह ठीक नहीं कि पंजाब और हरियाणा के साथ ही पश्चिमी उत्तर प्रदेश के कुछ किसान संगठन नए कृषि कानूनों पर अपने विरोध को इस तरह प्रस्तुत कर रहे हैं जैसे यह पूरे देश की भावना हो। जब यह स्पष्ट है कि नए कानून किसानों को दूरगामी लाभ प्रदान करने वाले हैं और इनसे कृषि का कायाकल्प होना तय है, तब यह आवश्यक है कि इनके पक्ष में प्रभावशाली तरीके से आवाज़ भी उठे। इसके लिए हर स्तर पर पहल की जानी चाहिए। एक अच्छे कार्य से जब देश की भावना जुड़ती है, तब वह अधिक असरदार साबित होता है। बेहतर हो कि भाजपा किसान हितों के नाम पर संकीर्ण हित साधने में जुटे दलों का राजनीतिक रूप से सामना करने के साथ ही कृषि कानूनों पर लोगों को जागरूक करने का अभियान भी तेज करे। स्टॉप।
तो दोस्तों इस तरह से आज का वीडियो हम लोगों का कंप्लीट हुआ। मेरा प्रयास अगर आपको अच्छा लगा तो कृपया इस वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दिया करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जस्ट बगल में आपको बेल आइकन मिलेगा उसे भी प्रेस कर दें ताकि मेरे लेटेस्ट वीडियोज आपको समय समय पर मिलते रहें और आप घर बैठे संकेत लिपि को सीख सकें। धन्यवाद।